बार बार तो प्लिकेश्न को नहीं दे सकते खौल करेंके तो चाहिए तो गर्ट noi बार पर ल але भी ऍेखांट तो आपने पड़िए नों वापत उसी प्राइज में आगया तो इन दोनों चीदों को सालुशन में आपको बताऊंगा इस वीडियो में एलोगाई मेरा नाम वक्तियार है आप देखरें Mr. Techney आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Stop Limit जो कि Miners में एक फीचर है उसको हम कैसे इस्तमाल कर सकते हैं इसको Stop Loss भी का जाता है जो उक्सा Loss को Stop करने के लिए यूज किया जाता है वगर आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसको Profit के लिए भी कैसे इस्तमाल कर सकते हैं और Loss वे बचने के लिए कैसे इस्तमाल कर सकते हैं तो चलते हैं विडियो की तरह बिटा टाइम एस किये तो सबसे पहले मैं आपको बताऊगा कि अब इसकी प्राइज है 304 अब मैं चाह रहा हूं कि जब यह 320 पर आए तो एक और लग जाए कि अगर यह 320 के बाद वापस 315 पर आता है तो यह सेल हो जाए तो इसमें क्या होगा जब यह मैंने 300 में लिया था अब यह 320 पर अगर आ गया तो यहां पर एक और लग गया 315 पर सेल होनेगा तो अगर 320 से ऊपर भी चला गया तो मेरा प्रॉफिटी बनता रहेगा तो मैं जब चेक करूंगा उसको दोबारा मैं अपनी प्रैस को अप्डेट कर सकता हूं सेल कर सकता हूं वागर इन केस अगर 320 से वो और डाउन होता जाब होता गया वापस 300 पर आ ज देखना है कि यह कितने तक आए तो एक और लग जाए सेल होने का अब मैं इसको बोलता हूं भाई यह 320 पर आए तो यहां पर एक और लग जाएगा कि यहां पर जो मैं प्रैस दिखूंगा कि 315, 317, 318 पर यह सेल हो जाए मैं इसको लगा रहा हूं 315 पर ठीक है जैसे 320 पर आया एक और लग गया सेल होने का 315 पर कितना सेल होना चाहिए 25% 100% कितना हो मैं बोला हूं कि 100% नहीं सेल हो जाए यहां पर अगर 320 पर आता है फिर 315 पर सेल हो जाए कि त्यक्म मैं यहां पर इसको करता हूं सेपी अंपन यहां बहुसे हाँ बतातार अंगर पी अगर बींदी इंसर बीस पर आया गांगि यहंकि और रीयाया मां台 है तो यहां पर 100% नहीं दिखा रहा है जितने हैं मेरे पास 100% BNB का और वह सेल होंगे at the price of 315 USDT पर 315 USDT पर वह सेल हो जाएंगे तो यहां पर जाएंगे मैंने 300$ पर एक BNB लिया था और रात में अचानक यह प्राइस बहुत ज्यादा अप हो गई उसकी 320 तक चली गई 30 चली गई मगर 320 पर क्या था में एक और लगा लिया था कि अगर वह वापस आने लगे जैसे 320 पर BNB आ जाएगा यहां मेरा ओडर आटोमेटिकली लग जाएगा 315 पर सेल करने का तो इस तरह आप स्टॉप लिमिट को प्रॉफिट के लिए इस्तमाल कर सकते हैं अब स्टॉप लिमिट को लोस से बचने के लिए किसे इस्तमाल क्या जाता है तो चली आप मैं वह ज चली ये 300 अब मैं चार आ उण्धान में सो गया है में मार्केट को नहीं दे गरा और प्रैस अचानक से बहुत ज्यादा दमब कर जाती है डाउन हो तो यहां पर लगा दे टूहनडेट एटीएट पे मेरे सारे बीनबी जो है वह यहां पर सेल कर दें क्योंकि मज़े लग रहा है कि उसके बाद बहुत जादा डाउन चला जाएगा अब यहां पर कुछ भी लिख सकते हैं एटी-नाइन कर सकते हैं एटी-फाइफ कर सकते हैं जितना भी आप यहां पर लगाना चाहते हैं वह आप यहां पर लगा सकते हैं वह और तब लगेगा जब यहां पर 290 पर आगया बीनबी उसके बाद एक और लगेगा फिर मैंने जो यहां पर प्राइस लगाई लगाई होगी उस प्राइस पर यहा आपने एक order लगा दिया 315 पर 2010 पर पर आपने यहां पर लगा दिया 305 उप 21310 से वापस आने की करता है आप मार्केट को देख रहे हैं आपको लगता है वापस भी आसकता है हो वहीं पर देखते विए आप उसको एक order भी लगा सकते हैं 304 अगर आए तो मेरा सेल हो जाए पर तो आडर लगेगा चार पे सेल हो जाएगा तो इस तरह हम लॉस से बचने के लिए भी स्टॉप लिमिन का इस्तमाल करते हैं अमीदे आपको समझ आया होगा नेक्स विए में आपको बता हूँगा के लिमिट ट्रेलिंग स्टॉप ओसी ओको के से स्टमाल करते हैं तो चेनल को सब्सक्राइब करने सारी वीडियो देखने के लिए तब तक के लिए अल्लाँ आफिज